बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, Dhanak channel की तरफ से खुश आमदीद। आज मैं बना रही थी phiphra और कलेजी, तो उसकी रेसिपी आपके साथ शेयर कर रही हूँ। उम्मीद है कि पसंद आएगी। तो आइए फिर रेसिपी स्टार्ट करते हैं। दो दरमियाना साइज़ प्याज लिए हैं और एक बकरे के फेफड़े, और उनकी मैंने छोटी छोटी सी बोटी बना ली है और उसके साथ मैंने डाला इसमें टू टीस्पून सुरख मिर्च पाउडर, हाफ़ टी स्पून हल्दी पाउडर और टू टीस्पून नमक, वन टीस्पून धनिया पाउडर और हाफ़ टी स्पून कुटी हुई सुरख मिर्च डाल दी। और उसके साथ मैंने ये टू टीस्पून लहसुन कुटा हुआ और इसको मैंने अभी फ्रेश ही पीसा था और एक टमाटर काट के और जो लहसुन जिसमें किया था उसमें मैंने थोड़ा सा ये पानी डाल दिया और उसको थोड़ा मिक्स करके तो इसमें डाल दिया इस तरह से। और इसको अच्छे से ऐसे एक बार मिक्स कर लेते हैं। फ्लेम मैंने ऑन कर दिया, अभी ये पकना स्टार्ट हो जाएगा जी। और कुकर का ढक्कन बंद कर देते हैं और इसको आठ मिनट के लिए प्रेशर देंगे। आठ मिनट के बाद इसको ओपन करते हैं। ये जी आठ मिनट हो गए और उसके बाद मैंने इसका प्रेशर जो था उसको रिलीज़ कर दिया। फिर इसको खोला और ये देखें जी पानी थोड़ा थोड़ा सा है, इसको थोड़ा ड्राई कर लेते हैं। और इसको ड्राई करने के बाद ये इसमें मैंने कलेजी डाल दी, क्योंकि कलेजी को मैंने उसके साथ नहीं डाला था। इसको अब बस इसके साथ हल्का सा करने के बाद इसमें हम ऑयल डाल देते हैं। और इसमें मैंने तकरीबन सिक्स टेबल स्पून ऑयल डाल दिया है, क्योंकि बहुत ज़्यादा ऑयल भी अच्छा नहीं लगता। बेशक ये सालन ड्राई ही रखना हो, लेकिन बहुत ज़्यादा ऑयल जो होता है वो वैसे भी सेहत के लिए इतना फ़ायदेमंद नहीं होता, इसलिए मैंने मुनासिब सा ही डाला है। अब इसको थोड़ा भून लेते हैं। इतना भूनना कि इसकी अच्छी सी खुशबू आनी स्टार्ट हो जाए और मुझे तो अब इसकी खुशबू आना स्टार्ट हो गई है। और ये तकरीबन जब भुन गया तो इसमें मैंने दो लेमन का जूस शामिल कर दिया है, जो कि डालने से इसके जायके में बहुत अच्छा इफ़ेक्ट आता है।
जी, अब इसको हमने तीस सेकंड के लिए भूनना है और उसके बाद इसमें पानी डाल दिया। पानी आप अपने टेस्ट के मुताबिक डाल सकते हैं। मैंने सिर्फ़ इसमें आधा ग्लास पानी शामिल किया है। और आधा ग्लास पानी डालने के बाद मैंने इसमें वन टीस्पून गरम मसाला और हाफ़ टी स्पून काली मिर्च पाउडर डाल दिया और उसके बाद मैंने इसको ढाँप दिया, प्रेशर नहीं लगाया, सिर्फ वैसे ढाँपा है और पाँच मिनट इसको पकाया है मीडियम फ्लेम पे। और इसका पानी जो है वो ड्राई हो गया और ये देखें जी कलेजी और phipra जो है वो तैयार हो गया है। उम्मीद है कि आपको भी रेसिपी पसंद आई होगी, मुझे तो बहुत मज़े की लगी। तो इसके साथ ही अब इजाज़त दीजिए, मिलते हैं किसी नई वीडियो में। अल्लाह हाफ़िज़।